हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा है कि आप सब ठीक ही होंगे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं श्वार्ज़कॉफ की ग्लेट जो straightening थेरेपी। मैम के हेयर आपने देखे होंगे, वर्जन हेयर है और मैम का थोड़ा थिक हेयर है, बालों में सॉफ्ट वेव है। तो मैम के बालों के अंदर हमने ग्लेट का ज़ीरो नंबर हमने यूज़ किया है। और देखा होगा गाइस, सबसे पहले हमने वॉश किया। वॉश करने के बाद हमने ड्रायर करा। ड्रायर हमने 80% करा, 20% हमने मॉइस्चर रहने दिया। फिर देन हमने उसके बाद काफ़ी पतले पतले सेक्शन लेके हमने ये हम जो कर रहे हैं एक क्रीम अप्लाई कर रहे हैं और <coughs> क्रीम हमने काफ़ी नीट अप्लाई करी है और रूट छोड़ के हमने लगाया है। रूट्स पे गाइस बिल्कुल नहीं लगाना आपको, रूट छोड़ के लगाना है। जो ये प्रोडक्ट लगने वाला है ये सिर्फ रूट छोड़ के लगता है, लेंथ पे लगता है और आप और काफ़ी अच्छी तरह नेट लेंथ पे लगाए। और लगाने के बाद हमने बालों को टेन परसेंट, टेन मिनट्स हमने छोड़ा है और टेन मिनट जब समाप्त टाइम हो जाता है तो हमने ये चेक करा है बालों के अंदर बॉन्ड। आप देख रहे हो गाइस, मैंने खींचा और खींचने के बाद हमारे बालों के अंदर काफ़ी स्प्रिंग बन गया। तो समझ लो आपकी straightening हो चुकी है। अगर आपकी straightening हो जाती है तो आप वॉश कर लो, अगर स्प्रिंग नहीं बनता तो वेट करें और अगर बन गया तो आप वॉश करें। वॉश करने के बाद आप कोसे पानी से, जिसको हम गर्म गुनगुना पानी कहते हैं, उससे आप रिंस करें। और रिंस करने के बाद जब अच्छी तरह क्रीम आपकी क्लीन हो जाती है तो आप एक मिनट के लिए कंडीशनर अप्लाई करें। अप्लाई करने के बाद देन उसको पूरा रिंस करें। रिंस करने के बाद आप हंड्रेड परसेंट ड्राई करने के बाद फिर आपकी स्टार्ट होती है आइनिंग। तो आप आइनिंग करेंगे काफ़ी पतले पतले सेक्शन लेके, फाइन सेक्शन, और काफ़ी नीट प्रेसिंग करनी है आपको गाइस। ये देखिए काफ़ी अच्छी तरह प्रेसिंग करनी है आपको, पतले पतले सेक्शन लेके प्रेसिंग करनी है। गाइस हमारे जो straightening के अंदर है प्रोसेस आपका काफ़ी अच्छा होना चाहिए उसमें, और उसमें आपको काफ़ी प्रेसिंग अच्छी तरह करनी होती है और आपको क्रीम भी अच्छी तरह एप्लीकेशन करनी होती है, आपको न्यूट्रलाइज़र भी अच्छी तरह करना होता है। हमारे straightening में भी तीनों चीज़ मेन होती है। और ये हमारा अब जो आपने देखा होगा हमने ग्लेट का न्यूट्रलाइज़र यूज़ करा है और ये हमारी न्यूट्रलाइजिंग हो रही है। जो हमारे बालों को हमने straight किया है उसी डायरेक्शन पे ये न्यूट्रलाइजिंग का काम होता है लॉक करना। जैसे गाइस हमने एग्जांपल हमने प्रेसिंग करी और जैसे प्रेसिंग का बाल straight हो गया है तो ये न्यूट्रलाइजर गाइस उसको उसी डायरेक्शन पे लॉक कर देगा, उसी डायरेक्शन पे straight कर देगा। तो गाइस इसमें हिलना नहीं होता, मूवमेंट बिल्कुल straight होनी चाहिए क्लाइंट की। और आपका जो एप्लीकेशन होती है ये बिल्कुल सफाई बिल्कुल अच्छा तरह होना चाहिए, एकदम नीट होनी चाहिए। देखिए गाइस किस तरीके से मैं लगा रहा हूँ, कहीं बैंड नज़र नहीं आ रहा, कहीं वो नहीं हो रहा। तो लगाने के बाद हमने 10 मिनट तक रखा है। 10 मिनट के बाद देन हमने इसको रिंस करा है। रिंस करने के बाद हमने 5 मिनट के लिए, 5 से 10 मिनट के लिए हमने मास्क लगाया है। मास्क के बाद देन हमने प्रॉपर ड्राई करके ये आपके सामने रिजल्ट है गाइस। देखिए काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है।